नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ctet result की, उसके बाद में संघ लोक सेवा आयोग भर्ती 2022 की, और लास्ट में हम लोग बात करेंगे कल लखनऊ में होने वाले किताब सत्याग्रह की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें और शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार के ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं पूरे देश के छात्रों का लखनऊ में किताब सत्याग्रह। ये देख सकते हैं, इसके बारे में मैंने दो दिन पहले भी वीडियो बनाया था और आप लोगों को बताया था कि विद्यार्थी कोरोना काल में दो साल की छूट मांग रहे हैं संघ लोक सेवा आयोग की और केंद्र सरकार की सभी भर्तियों में। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, असम, बिहार, उत्तराखंड, बहुत सारे राज्यों के जो छात्र हैं वो आ रहे हैं। चूँकि भर्तियां आई नहीं है, भर्ती में लेट लतीफ़ी हुई है कोरोना की वजह से, सरकार उम्र में छूट दे नहीं रही है, विद्यार्थी सरकार को अपनी किताबें वापस कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए लिखा, सत्ता के गलियारों में छात्रों का परचम लहराएगा, जो अटेम्प्ट दिलवाएगा वो यूपी में आएगा। तो गांधी प्रतिमा जीपीओ कल लखनऊ में ये प्रदर्शन होगा। एक्स्ट्रा अटेम्प्ट फॉर ऑल, अतिरिक्त प्रयास के लिए UPSC, UPPSC, UP triple SC, SSC, IBPS, RRB, army and police recruitment, सभी परीक्षाओं के लिए यहाँ पर विद्यार्थियों की कुछ मांगी, जैसे लिखा कि 2020 और 21 में केंद्रीय तथा राज्य राज्य स्तरीय परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों को दो वर्ष की आयु सीमा में छूट दी जाए और दो अतिरिक्त अवसर सभी परीक्षाओं में शामिल होने के लिए। कोविड के दौरान दो साल सेना और पुलिस की भर्ती केंद्र व राज्य स्तर पर न होने के कारण दो साल की उम्र में छूट दी जाए। देश में बढ़ती हुई बेरोजगारी को देखते हुए वैकेंसी की संख्या बढ़ाई जाए, बेरोजगारी भत्ता दिया जाए और यूपी ट्रिपल एस सी और एसएससी की परीक्षाएं समय पर हों। UP triple SSC, UP triple SC परीक्षा पिछले दो साल से न होने के कारण दो साल की उम्र में छूट दी जाए। सिंहासन खाली करो कि छात्र अब आते हैं, गर मांग न माना जाएगा, फिर से 77 दोहराएगा। ये बात सही है, आर्मी खाली संघ लोक सेवा आयोग नहीं, आर्मी इत्यादि की जो भर्तियां हैं वो भी अचानक से कोरोना की वजह से रद्द कर दी गई थी और इन विद्यार्थियों की बिल्कुल जायज मांगे हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि सरकार उम्र में छूट बढ़ाए तो आप लोग भी कल शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक जो धरना प्रदर्शन है सांकेतिक, उसमें आप कल पहुंच सकते हैं। और अब हम लोग बात करेंगे ctet result की। जैसा कि यहाँ पर लिखा है, छात्रों का टूटा सब्र, इसके बारे में मैंने कल ही वीडियो बनाया था। सीबीएसई ने विद्यार्थियों को इस बार अच्छा खासा झिला दिया है, सीधी सी बात है। पहली बात तो विज्ञापन आने में देरी हुई, उसके बाद में फिर परीक्षा किसी तरीके से शुरू हुई ऑनलाइन। शुरू में सर्वर ही डाउन हो गया, दो दिन परीक्षा स्थगित हुई, फिर दोबारा परीक्षा हुई, आंसर की जारी हुई। आधे से ज़्यादा छात्रों ने तो आंसर की ही नहीं मिलाया। इतनी कठिन, इतनी पेचीद पेचीदगी भरी प्रक्रिया कि यहाँ से मास्टर की डाउनलोड करें, फिर क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करें, फिर उनको मिलाएं, उसके बाद फिर उसको अपने पेपर से मिलाएं। कुछ छात्रों ने मिलाया, कुछ छात्रों ने छोड़ दिया, छोड़ो जब रिजल्ट आएगा तब देखेंगे, लेकिन रिजल्ट ही नहीं आया। फिर विद्यार्थी परेशान, एक तो आंसर की में परेशान, परीक्षा में परेशान, और पेपर का पैटर्न था तो कठिन अलग था पेपर, वो एक अलग बात है।
तो इसको लेकर के आज के बहुत सारे समाचार पत्रों ने भी ये सूचना दिखाई है। हिंदुस्तान समाचार पत्र है, उसमें लिखा हुआ है कि ctet result सीबीएसई पर भड़के ctet के छात्र सोशल मीडिया पर मार रहे हैं ताने। नीचे लिखा हुआ कि ctet result तीन दिनों से सीटीईटी के रिजल्ट का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों का सब्र का बांध टूटता नजर आ रहा है। सीबीएसई ने सीटीईटी रिजल्ट की संभावित तिथि पंद्रह फरवरी बताई थी, लेकिन अभी तक अठारह फरवरी है आज, इसकी घोषणा नहीं हुई है। गुस्साए अभ्यर्थी तीन दिनों से लगातार सीबीएसई और शिक्षा मंत्रालय को टैग करते हुए ctet result जारी करने की मांग कर रहे थे। ट्वीट में उनकी नाराजगी साफ दिख रही है। यहाँ लिखा हुआ कि विद्यार्थी कह रहे हैं कि अगर रिजल्ट में इतनी देरी करनी थी तो कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन परीक्षा क्यों कराई। अभ्यर्थियों ने कहा कि वह पिछले दो तीन दिन से लगातार रिजल्ट सर्च कर रहे हैं, इससे उनका काफ़ी समय जाया हो रहा है। सीबीएसई को एक नोटिस जारी करके रिजल्ट का समय बताना चाहिए कि किस दिन आएगा, चार दिन बाद आएगा, अगले महीने आएगा, जो भी है। अनामिका नामक एक अभ्यर्थी ने कहा कि पहले सीटीईटी के रिजल्ट पंद्रह दिन में आ जाता था, अब ऑनलाइन परीक्षा में रिजल्ट एक महीने में भी नहीं आ पा रहा। जब परीक्षा जब समय पर रिजल्ट नहीं देना था तो ऑनलाइन परीक्षा आखिरकार करवाई क्यों? आखिरकार सीबीएसई को एक नोटिस तो जारी कर ही देनी चाहिए ना कि रिजल्ट कब तक आएगा। वैसे मैं आपको बता दूं एक बात कि रिजल्ट जो है वो अगले 48 घंटे 48 घंटे क्या 24 घंटे में आ जाएगा, क्योंकि आज कुछ छात्र गए थे सीबीएसई ऑफिस और उसमें ctet के रिजल्ट को लेकर के सीबीएसई की कुछ और भी परीक्षाओं के रिजल्ट आने हैं, तो उसको लेकर के लगातार काम चल रहा है, ये बताया गया। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, जो छात्र वहाँ पर गए थे जिन्होंने बात की थी सीबीएसई कार्यालय में, उनके द्वारा ये जानकारी मिली और पुख्ता जानकारी है। वास्तव में छात्र वहाँ पर गए थे और उनसे ये बताया गया कि रिजल्ट पर काम चल रहा है, जैसी तैयारियां पूरी हो जाएंगी वैसे ही बहुत जल्दी रिजल्ट जारी कर देंगे। उन्होंने कोई एग्जैक्ट समय नहीं बताया है, ये कहा है कि अगले 24 घंटे में आपका परिणाम जारी हो जाएगा। हालांकि इसके बारे में सीबीएसई को एक नोटिस नहीं तो कम से कम एक ट्वीट तो कर देना चाहिए ना ctet के परिणाम के बारे में। लोग तो लगातार उसको टैग कर रहे हैं सीबीएसई को। और चलिए देखते हैं, और यहाँ पर बहुत सारे जो छात्र हैं, एक और एक छात्र हैं जिन्होंने लिखा सीबीएसई को टैग किया, लिखा ctet result के लिए भी लगता है आरटीआई दाखिल करनी पड़ेगी। और अब बात करते हैं UPSC प्री 2022 जिसका नोटिफिकेशन निकला है, उसमें डेढ़ सौ पद और जोड़ दिए गए। ये देखिए लिखा है कि UPSC सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन 2022 बड़ी खुशखबरी, UPSC सिविल सेवा परीक्षा में 150 पद बढ़ गए हैं। UPSC प्री का जो नोटिफिकेशन आया है वो जिसके लिए आवेदन चल रहे हैं, इक्कीस या बाईस फरवरी उसकी डेट है, वो उसमें आठ सौ इकसठ पदों के लिए ये भर्ती निकली हुई थी और आठ सौ इकसठ पदों में अब 150 पद और जुड़ गए हैं। आईआरएमएस ग्रुप ए के पद हैं। तो आईआरएमएस ग्रुप ए में एक नया वो बनाया गया है और उसमें लिखा हुआ है कि इसकी योग्यता वही है जो सिविल सेवा परीक्षा 2022 के लिए रखी गई है। ऐसे में जो अभ्यर्थी सिविल सेवा परीक्षा 2022 के लिए आवेदन कर चुके हैं उनको फिर से आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। और 22 फरवरी लास्ट डेट है, अगर आप लोगों ने आवेदन ना किया हो तो अभी भी आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।